नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो गया है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का, रुख कर लेते हैं खबर की ओर। यूपी विधानमंडल का शीतकालीन सत्र मंगलवार को सुबह ग्यारह बजे से शुरू हो जाएगा। यह दो हज़ार तेईस का तीसरा विधानमंडल सत्र होगा। वहीं सत्र के पहले दिन समाजवादी पार्टी कार्यालय का उद्घाटन होगा। उद्घाटन विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना और अखिलेश यादव की मौजूदगी में किया जाएगा। बता दें कि मानसून सत्र के पहले दिन भाजपा नेता और पूर्व मंत्री व लखनऊ के पूर्व विधानसभा क्षेत्र के विधायक आशुतोष टंडन और अन्य सदस्यों के निधन पर शोक व्यक्त करने के बाद सदन स्थगित कर दी जाएगी। बता दें कि इस सत्र के बजट में योगी सरकार वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस और चौबीस के लिए अनुपूरक बजट प्रस्तुत करेगी। सत्र में कई अध्यादेशों के प्रतिस्थानी विधेयक समेत कई अन्य विधेयक प्रस्तुत किए जा सकते हैं। सत्र में विपक्ष जातिगत जनगणना, कानून व्यवस्था, आवारा पशुओं और किसानों की समस्या, बेरोजगारी और महंगाई जैसे कई मुद्दों को लेकर हंगामा कर सकता है। शीतकालीन सत्र में एक दिसंबर को नेता प्रतिपक्ष अखिलेश यादव और उसके बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का भाषण होगा। भारत की जनता पिछले लोकसभा चुनाव में यूपीए और एनडीए दो राजनीतिक गठबंधन का चुनावी मैदान में कड़ा मुकाबला देखा करती थी, लेकिन माहौल और समय के साथ यूपीए गठबंधन ने नया गठबंधन तैयार कर पुराने को बदल दिया है और अब इस गठबंधन को इंडिया गठबंधन का नाम दिया गया है। इंडिया गठबंधन के इन दिनों राजनीतिक गलियारों में काफी चर्चा है। वहीं बीजेपी नेता इस गठबंधन को ठग गठबंधन बता रहे हैं। वहीं दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव की तैयारियों में बीजेपी सहित सभी राजनीतिक दल जुट गए हैं और भारतीय जनता पार्टी ने आगरा फिरोजाबाद एम एल सी विजय शिवहरे को मेरठ जिले का प्रभारी बनाया है। विजय शिवहरे बीजेपी सरकार में प्रदेश मंत्री और पूर्व में आगरा के महानगर अध्यक्ष की कमान संभाल चुके हैं। साथ ही लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी की तैयारियों पर prime tv संवाददाता ने विजय शिवहरे से खास चर्चा की है।
देश में दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव नज़दीक हैं। सभी राजनीतिक पार्टियां दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव की तैयारियों में हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं प्रदेश मंत्री विजय शिवहरे, जो आगरा फिरोजाबाद एम एल सी भी हैं। इनसे जान लेते हैं प्रदेश में किस लेवल से भारतीय जनता पार्टी की तैयारियां हैं। सर, दो हज़ार चौबीस का लोकसभा चुनाव नज़दीक है, भारतीय जनता पार्टी की किस प्रकार तैयारियां हैं?
भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता तीन सौ पैंसठ दिन वर्ष में होते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन वो काम करता है। बूथ जीता चुनाव जीता के आधार पर कार्यकर्ता काम करता है। एक नया प्रयोग हम दो हज़ार चौबीस में करने वाले हैं, जो हमने बाईस के चुनाव में करा कि पन्ना प्रमुख की टीम, जो मतदाता सूची होती है, पन्ने का प्रमुख की एक नाम, उसके चार प्लस कार्यकर्ता जोड़ के एक पन्ने पे पांच कार्यकर्ता, इस स्तर पे हम तैयारी हम लोगों ने की है। और मुझे लगता है कि मोदी जी और योगी जी के नेतृत्व में जिस तरीके से देश और प्रदेश में काम हो रहा है, मुझे नहीं लगता कि कहीं कोई टिक पाएगा। ये विपक्ष के लोग इंडिया जो बनाया है ना ठगबंधन, ठगबंधन कहीं नहीं टिकेगा।
इंडिया अलायंस गठबंधन की बात करें, तमाम भारतीय जनता पार्टी के जो जनप्रतिनिधि हैं, आगरा की अगर हम बात करें तो आगरा में दो हज़ार चौदह के चुनाव में देश के प्रधानमंत्री ने तमाम आगरा की जनता से वादे किए थे। पहली रैली थी आगरा की और वादे किए गए थे बैराज का, इंटरनेशनल एयरपोर्ट की अगर बात करें, खंडपीठ की बात करें तो आगरा की आगरा की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को बहुत कुछ दिया। नौ विधायक हैं, दो सांसद हैं। इस बार क्या लगता है क्या मुद्दा रहेगा?
माननीय मोदी जी की कथनी करनी में कोई अंतर नहीं है। आगरा की बात करोगे तो बाईपास पे जाम की स्थिति बनी रहती थी। मैं चार फ्लाईओवर बना के सिकंदरा से लेके और वाटर वर्क्स तक जो दिए निजात पाने का काम हुआ। नंबर एक। नंबर दो, आपने एयरपोर्ट की बात, एयरपोर्ट का काम चालू हो चुका, आपको जानकारी रहनी चाहिए इस चीज़ के लिए। और बाकी जो सुविधा चाहिए, सबसे बड़ा काम मेट्रो ट्रेन आगरे को मिली। ये एक सपना होता है मेट्रो ट्रेन शहर के लिए, वो आगरे को मेट्रो ट्रेन सपना के रूप में मिली। डेवलपमेंट्स आगरा के अंदर जिस तरीके से पर्यटक की दृष्टि से जो डेवलपमेंट्स होने चाहिए, हर मोन्यूमेंट पे फसावट लाइट के साथ नाइट विजन में ये काम हो, ये बराबर काम चल रहे हैं। और मुझे लगता है कि मोदी जी पे विश्वास और योगी जी पे विश्वास देश की प्रदेश की जनता का पूरा है।
अगर बात करें खंडपीठ की तो यहाँ पर कानून मंत्री एस पी सिंह बघेल रहे, उसके बाद भी खंडपीठ यहाँ पर स्थापित नहीं हो पाई। और समाजवादी पार्टी के जो विपक्षी नेता हैं लगातार आरोप लगाते हैं जो आगरा में मेट्रो का प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ है वो समाजवादी पार्टी की देन थी, अखिलेश यादव की देन थी, ऐसा समाजवादी पार्टियों के लोगों का आरोप है।
कोई समाजवादी पार्टी के लोग कहते रहते हैं उनके पास कोई विजन नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के पास विजन है। खंडपीठ की बात करिए, माननीय एस पी सिंह बघेल साहब जो हमारे सांसद हैं, उससे पहले माननीय रामशंकर जी, दोनों लोगों ने प्रयासरत हैं। और मुझे लगता है कि खंडपीठ जो आगरा की एक मांग है, बड़ी मांग है, मुझे लगता है कि समय और वक्त आएगा तो वो काम भी पूरा होगा। मैं विश्वास के साथ आपको बता रहा हूँ ये बात।
दो हज़ार चौबीस लोकसभा की बात करें, भारतीय जनता पार्टी और इंडिया अलायंस गठबंधन है, क्या लगता है इस बार दो हज़ार चौबीस चुनाव में?
आप इंडियन अलायंस कह रहे हो, बट मैं वैसे कह रहा हूँ ठगबंधन। वो ठगबंधन है, इंडियन अलायंस नहीं है, ठगबंधन कहिए उसे आप। और भारतीय जनता पार्टी एन डी ए ये पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगी और प्रचंड बहुमत की बनेगी। दो हज़ार उन्नीस का रिकॉर्ड तोड़कर बनेगी, क्योंकि सर्वे भी कहते हैं और पार्टी के कार्यकर्ता भी कहता है और जनता कह रही है। अब तो मुझे ऐसा लगता है कि एक सौ चालीस करोड़ जनता कह रही है। एक वर्ग ये कहता था कि भाई हमारे साथ कुछ नहीं हुआ, आज वो वर्ग भी हमारे साथ खड़ा हो गया कि भाई मोदी है तो मुमकिन है। तो मुझे लगता है मोदी है तो मुमकिन है और योगी जी है तो मुमकिन है।
देखिए, ये हमारे साथ मौजूद थे आगरा फिरोजाबाद एम एल सी विजय शिवहरे। इनका साफ तौर से कहना है दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में पूर्ण बहुमत से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। अपने सहयोगी आसिफ हुसैन के साथ जीशान अहमद, prime tv, आगरा।
शहीद पथ किनारे इकाना स्टेडियम पर छह महीने पहले हादसा हुआ था, जिसमें मां बेटी की जान गई थी और इस हादसे का मुख्यमंत्री ने भी संज्ञान लिया था। वहीं हादसे के बाद अधिकारी आगे और कुछ दिन अभियान चला, साथ ही ठेकेदारों को नोटिस भी पहुंचा था। लेकिन समय बीतने के साथ साथ हिला हवाली भी फिर से शुरू हो गई और एक बार फिर से राजधानी लखनऊ के फुटपाथ समेत मकानों के बाहर बड़ी बड़ी होर्डिंग दिखने लगी है, जबकि नगर निगम, एल टी ए और पुलिस विभाग के अधिकारी इस रास्तों से गुजरते हुए नजर भी आते हैं, लेकिन कोई संज्ञान नहीं ले रहा है। वहीं इन होर्डिंग को देखकर साफ कहा जा सकता है कि ये होर्डिंग एक बार फिर से किसी हादसे को दावत देती हुई नजर आ रही है।
मेन रोड पर डिवाइडर पर यूनिपोल और होर्डिंग नहीं लगेंगी, इसके आदेश लगभग छह माह पूर्व जारी हुए थे, जब इकाना स्टेडियम के बाहर एक हादसा हुआ था। उस हादसे में एक महिला और बच्ची की दर्दनाक मौत हो गई थी। लेकिन आदेश पारित होने के बाद भी लगातार इन आदेशों की धज्जियां उड़ती हुई नजर आ रही है। छह माह बीत गया, लेकिन होर्डिंगें आज भी फुटपाथों पर लगी हुई नजर आ रही हैं। हम तस्वीर दिखाएंगे राजधानी लखनऊ के सबसे पौश इलाके हजरतगंज एरिया की। हजरतगंज एरिया में आप साफ तौर से तस्वीरें देखेंगे, यूनिपोल पर भी होर्डिंग लगी हुई है, फुटपाथों पर भी होर्डिंग लगी हुई है। इसके साथ ही जो आप होर्डिंगें देख रहे हैं, इन होर्डिंगों को लगातार अधिकारी भी देखते हुए निकलते हैं, पुलिस भी देखते हुए निकलती है। इसके साथ ही नगर निगम के साथ जो अन्य विभाग है वो भी देखता हुआ लगातार निकलता है। एल डी ए हो, नगर निगम हो या फिर पुलिस विभाग, सभी की निगाह रोजाना पड़ती है, लेकिन किसी तरह की कोई भी कार्रवाई होते नहीं दिखती। दूसरी तस्वीर हम विधानसभा की तरफ जाने वाले रूट की दिखाएंगे, वो भी आप रूट की तस्वीरें देखेंगे। छत के ऊपर बड़ी सी होर्डिंगें लगी है। विधानसभा की तरफ जब आप बढ़ेंगे वहां पर भी आपको साफ तौर से होर्डिंगें नजर आ रही हैं कि ये होर्डिंगें अगर गिरेगी तो एक बड़ा हादसा भी देखने को मिलेगा, क्योंकि वहां पर लगातार गाड़ियां भी खड़ी होती हैं, क्योंकि अभी भी आप गाड़ियां देख रहे हैं और गाड़ियों के ऊपर होर्डिंग देख रहे हैं, क्योंकि अगर ये गिरेगी तो एक बड़ा हादसा होगा और फिर हादसे के बाद जिम्मेदार जागेंगे और कार्रवाई की बात करेंगे।
लेकिन सवाल उठता है, जब फुटपाथ पर इस तरह की यूनिपोल और होर्डिंगों को लगभग सात साल पहले ही प्रतिबंधित किया जा चुका है, तो उसके बाद भी इस तरह की होर्डिंगें जो लगी हुई हैं उस पर किसी तरह का संज्ञान नहीं लिया जा रहा, या यूं यहाँ कहा जाए कि जो नियमावली है उसका पालन नहीं किया जा रहा। जो टेंडर पास होता है, जो होर्डिंगों होर्डिंग ठेकेदार लगवाते हैं, वो भी इस मामले को लेकर लगातार नज़रअंदाजी करते दिखते हैं। लेकिन अब सवाल उठता है कि अधिकारी इन सभी मामलों को लेकर लापरवाह क्यों दिखते हैं। लेकिन अब देखना ये होगा कि जिस तरीके से प्रतिबंधित होर्डिंगों पर कुछ समय पहले कार्रवाई देखने को मिली थी, लेकिन उसके बाद हीला हवाली भी शुरू हो गई और अब हीला हवाली ऐसी है कि सभी ने अपनी आंखें भी बंद रखी हैं। लेकिन अब देखना ये होगा कि आखिर इस पर कार्रवाई कब तक देखने को मिलेगी। वीडियो जर्नलिस्ट विजय के साथ मोहम्मद कलीम, prime TV, Lucknow.
Hardoi के अतरौली थाना क्षेत्र के सोनिकपुर गांव में चोरों के हौसले बुलंद नजर आ रहे हैं, जहां भगवान शिव के भक्त और राक्षस राज बाणासुर द्वारा स्थापित बाणेश्वर महादेव मंदिर से करीब डेढ़ कुंटल घंटा अज्ञात चोर चोरी करके ले गए और चोरों ने शिवलिंग भी खंडित कर दी। वहीं चोरी की सूचना पर पहुंची पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
मैं विकास कुमार जायसवाल, क्षेत्राधिकारी बघौली, जनपद हरदोई। आज प्रातः एक सूचना प्राप्त हुई कि थाना क्षेत्र अतरौली के अंतर्गत ग्राम सोनीपुर में बने मंदिर में अज्ञात चोरों द्वारा घंटे चोरी करने का प्रयास किया गया। चोरी करने के दौरान वहां पर स्थापित शिवलिंग क्षतिग्रस्त हुई। प्रभारी निरीक्षक अतरौली तत्काल मौके पर पहुंचे, घटनास्थल का निरीक्षण किया गया उनके द्वारा और खंडित शिवलिंग को पुनः मरम्मत कराए जाने का कार्य किया जा रहा है। और प्रभारी निरीक्षक अतरौली को निर्देशित किया गया है कि इस, इसके संबंध में अभियोग पंजीकृत करके तत्काल।
बुलंदशहर में पुलिस ने नौ धार्मिक स्थलों से लाउड स्पीकर उतरवाए हैं। बताया जा रहा है कि पुलिस ने सार्वजनिक स्थल पर धार्मिक स्थल पर लगे लाउड स्पीकर के खिलाफ अभियान चलाया, जिसमें पुलिस ने मानक के अनुसार सैंतीस लाउड स्पीकर की आवाज कम कराई और खुर्जा, सिकंदराबाद, अनूप शहर, स्याना, शिकरपुर, डिबाई क्षेत्र में धार्मिक स्थलों से लाउड स्पीकर उतरवाए हैं। उत्तराखंड टनल में श्रावस्ती जिले के छह मजदूर फंसे हैं, जिससे परिजनों को रो रो कर उनका बुरा हाल हो गया है। फिलहाल रेस्क्यू ऑपरेशन तेजी से चल रहा है और उत्तरकाशी टनल हादसे में जारी रेस्क्यू ऑपरेशन अब अपने आखिरी पड़ाव में भी है।
जी।
क्या नाम है?
राम मिलन।
आज वो निकल रहे हैं, कैसा महसूस आप लोग करेंगे?
सर लोग खुश खुश हो रहे हैं हम लोग सभी लोग।
हम्म, हम्म।
हमारे
दीपा दीपावली के दिनों फंस गए थे आप लोग, दीपावली नहीं मना पाए थे।
हाँ, नहीं मनाए हैं, निकल आएंगे तो फिर से हम लोग दीपावली मनाएंगे।
हम्म। यानी कि चेहरे पे खुशी है।
हाँ, खुशी है।
हमारा एक छोटा भाई है, एक जो है चचेरा भाई राम मिलन, राम मिलन और सत्यदेव उत्तराखंड में गए थे मजदूरी के लिए।
हम्म। कहाँ गए थे सर? हम्म। हम्म। क्या हुआ?
क्या वो वही संडे को जो दीपावली के दिन जो है फ़ोन आया था वहाँ से कि मतलब वो टनल में जो है अंदर जो काम कर रहे थे तो बीच में जो है टनल जो है धंस गई है, तो इसलिए धंसने की वजह से वहाँ मतलब फंस गए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
हमारे यहाँ के तो जो है हैं छः मजदूरी, मतलब और बाहर के हैं, मतलब लगभग चालीस मजदूर बता रहे हैं।
हम्म।
अब ये कहना चाहे चाहते हैं कि जल्द से निकल आवा तो अच्छा रहा।
हम्म।
बारह दिन से आज फंसा है वहाँ।
हम्म।
अब सब लोग चिंता में हैं।
हम्म।
अब जब तक नहीं बाहर आवत है तब तक तो जीव चिंता में है ये है लगा
चिंता लगे है।
हम्म।
है।
हाँ।
अब बाहर निकल जाएंगे तब जाने बढ़िया हो जाए।
कोई दवा दारू भी।
मऊ के थाना मोहम्मदाबाद कोतवाली थाना क्षेत्र के बंदीकला गांव में अज्ञात कारणों से झोपड़ी में आग लग गई। वहीं आग लगने से सत्ताईस वर्षीय महिला की जलकर मौत हो गई, जबकि महिला के दो बच्चों को ग्रामीणों ने बचाया। सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लिया और भेज दिया और मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। यूपी का मौसम अचानक से बदल गया। एक दिन पहले दिख रही धूप गायब हो गई और आसमान में बादल छाए रहे, साथ ही ठंडी हवाओं से तापमान गिर गया। वहीं पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता का असर लखनऊ पर दिखा और पूरे दिन बादल छाए रहे, साथ ही धूप की झलक चंद सेकंड ही नजर आई। इसके कारण दिन का तापमान गिरा, वहीं रात के पारे में गिरावट के आसार जताए जा रहे हैं और कोहरा भी बढ़ेगा। एक तरफ पारा गिर रहा है, दूसरी तरफ शहर की हवा का स्तर अभी भी खराब बना हुआ है। लखनऊ की हवा अभी भी नारंगी श्रेणी में खराब बनी हुई है। यातायात महीने को लेकर लगातार पुलिस विभाग लोगों को जागरूक करने का अभियान चला रही है। वहीं आज ट्रैफिक पुलिस के साथ किन्नर समाज ने भी हाथों से हाथ मिलाकर सड़क सुरक्षा अभियान में अपना हाथ बढ़ाया और ये अभियान गोमती नगर के दस नब्बे चौराहे पर चलाया गया। इस दौरान बिना हेलमेट, बिना सीट बेल्ट लगाए लोगों को रोका गया। इस बीच लोगों को गुलाब देने के साथ ट्रैफिक नियम से जुड़ा पैम्पलेट देते हुए सड़क सुरक्षा का पालन करने की शपथ भी दिलाई गई है।
सड़क सुरक्षा अभियान के तहत राजधानी लखनऊ में ट्रैफिक पुलिस के साथ साथ किन्नर समाज ने सड़क सुरक्षा अभियान में लोगों को जागरूक करने का काम शुरू किया है। राजधानी लखनऊ के दस नब्बे चौराहे की आप वो तस्वीर देख रहे हैं। तस्वीरों में साफ तौर से आप देख सकते हैं यहाँ पर किन्नर समाज जिस तरीके से लोगों को जागरूक कर रही है, जो बिना हेलमेट के निकल रहे हैं उनको गुलाब दे करके पूरी तरीके से जागरूक करने का काम किया जा रहा है और साथ ही कहा जा रहा है कि वो लोग हेलमेट पहनकर पूरी तरीके से सड़कों पर चलें। अब फिलहाल जिस तरीके से आप तस्वीर देख रहे हैं तो तस्वीरों से अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से किन्नर समाज अब उस सड़कों पर उतर करके लोगों को जागरूक करने का काम कर रहा है।
यहाँ पर जो किन्नर समाज है उनसे भी बात करेंगे। ये बताइए पायल जी, आप लोग यहाँ पर जिस तरीके जागरूकता अभियान चला रहे हैं, क्या कुछ संदेश देने का काम कर रहे हैं?
हम लोग यही संदेश देना चाहते हैं सभी परिवारों से कि आप लोग हेलमेट लगा के चलें, सीट बेल्ट लगा के चलें, क्योंकि आपके घर में कोई आपका इंतज़ार कर रहा है, तो इसको ध्यान दें, क्योंकि आप भी किसी की औलाद हैं, आप भी किसी का परिवार है, इसके लिए आप लोग ध्यान दें, ठीक है।
यहाँ पर तस्वीरों में आप देख सकते हैं पंपलेट लिए हुए हैं। पंपलेट में साफ तौर से लिखा हुआ है यातायात के ग्यारह नियम हमेशा याद रखें। ट्रैफिक टी एस आई वेंकटेश्वर जी भी मौजूद हैं। ये बताइए, आप भी एक संयुक्त पूरा ऑपरेशन चला रहे हैं जिससे लोगों जागरूक हों, हादसों से बचें, तो क्या कुछ संदेश है जो पंपलेट आप लोगों को दे रहे हैं, गुलाब दे रहे हैं, तो उसके पीछे संदेश क्या है?
हम हमारा जो एक नवंबर से तीस नवंबर तक के बीच में डी सी पी ट्रैफिक के आदेशानुसार ये अभियान चल रहा है। हर ये हर वर्ष चलता है। इसमें हम ये संदेश देते हैं कि लोग यातायात नियम का पालन करें, हेलमेट लगाएं, सीट बेल्ट लगाएं और जेब्रा क्रॉसिंग का प्रयोग करें और जब बत्ती रेड हो जाती है तभी रोड को क्रॉस करें।
तो जाहिर सी बात है कि जिस तरीके से सड़क सुरक्षा अभियान जो चल रहा है उसमें जो हादसे हो रहे हैं, हादसों में कमी लाने के लिए लोगों को जागरूक करने का जो काम किया जा रहा है, ये अभियान के तहत क्या कुछ और संदेश है जो लोग बिना हेलमेट के चलते हैं, बिना सीट बेल्ट के चलते हैं, ओवर स्पीडिंग चलते हैं, रेड लाइट का प्रयोग नहीं करते हैं, जेब्रा क्रॉसिंग का प्रयोग नहीं करते, तो उसके पीछे क्या कुछ कहना चाहेंगे?
हम यही इसीलिए तो हम जागरूक कर रहे हैं कि ये सब पालन करें, जिससे जो हादसे होते हैं, रोड एक्सीडेंट के जो हादसे हो रहे हैं वो कम से कम हों।
तो जिस तरीके से यहाँ पर देखा टी एस आई साहब थे, किन्नर समाज की जो पायल जी थी, इन लोगों ने साफ तौर से बताया। यहाँ पे तस्वीर भी आप देख रहे हैं कि जिस तरीके से बिना हेलमेट के जो लोग निकल रहे थे उनको गुलाब दे करके, पंपलेट दे करके साफ तौर से शपथ दिलाई जा रही है कि वो आगे से इस तरीके से लापरवाही नहीं करेंगे, हेलमेट पहनकर सड़कों से गुजरेंगे और अगर कार से निकल रहे हैं तो जाहिर सी बात है सीट बेल्ट का पूरी तरीके से प्रयोग करेंगे। और जिस तरीके से हादसे बढ़ रहे हैं तो उन हादसों को लेकर के भी अब जिस तरीके से जो अभियान है उस अभियान के तहत जागरूक करने का काम किया जाए, तो साफ तौर से कह सकते हैं कि इस अभियान के तहत पुलिस और जो चाहे एन जी ओ की बात की जाए या फिर किन्नर समाज की बात की जाए, कई संस्थाएं भी पुलिस के साथ मिलकर लोगों को जागरूक करने का काम कर रही है, जिससे लोग सचेत हों और सुरक्षित अपने घर जाएं। वीडियो जर्नलिस्ट विजय के साथ मोहम्मद कलीम, prime TV, Lucknow.
U P के बुलंदशहर में एस एस पी श्लोक कुमार के नेतृत्व में ऑपरेशन लंगड़ा जारी है, जहां एस डी ओ टीम और थाना कोतवाली नगर की संयुक्त टीम से बाइक सवार बदमाश से मुठभेड़ हो गई और मुठभेड़ के दौरान बीस हजार का इनामी बदमाश बाबुद्दीन के पैर में गोली लग गई, जिससे इनामी बदमाश बाबुद्दीन घायल हो गया और उसे इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं घायल इनामी बदमाश के पास से पुलिस ने एक तमंचा, एक खोखा, दो जिंदा कारतूस बरामद किया है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। अभी के लिए उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.